आज हम जानेंगे अंडकोशों में दर्द या प्राइवेट पार्ट्स में दर्द होना, जिसको लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं Goliyon me dard hona। अगर दोस्तों आपको भी ये समस्या है तो आपको क्या-क्या जानकारियाँ होनी चाहिए, क्या सावधानियाँ आपको बरतनी चाहिए और क्या प्रोसीजर फॉलो करना चाहिए इसके लिए, तो इन तमाम जानकारियों को जानने के लिए वीडियो के साथ आप जरूर बने रहिएगा। दोस्तों मैं हूं डॉक्टर Ramdeo Lamoria, Jodhpur Rajasthan India से एक homeopathic consultant और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Paras Homeopathy में। चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों काफ़ी लोगों को यह समस्या होती है, यानी उनको बार-बार अंडकोशों में दर्द होता रहता है, कुछ टाइम के लिए ठीक रहता है फिर वापस दर्द होने लग जाता है, या लंबा कोई एक्सर्शन करते हैं, खड़े रहते हैं तो उसकी वजह से भी बार-बार उनको दर्द ये परेशान करता रहता है। अब दोस्तों अगर अंडकोशों में दर्द है, ये दर्द कई बार आपके पेट के नीचे वाले हिस्से में भी होने लग जाता है या आपकी जांघ के जो अंदर के हिस्से हैं वहाँ पर भी कई बार रेफर्ड पेन होने लग जाता है। दोस्तों अगर ये समस्या आपको रह रह के होती है, अगर बार-बार है, काफ़ी टाइम से है, तो ये चीज़ें क्रोनिक भी हो जाती है, तो आगे आपको तकलीफ दे सकती है और इनके ट्रीटमेंट के अंदर काफ़ी आपको दिक्कतें आ सकती है। क्योंकि ये जो हमारे पार्ट्स हैं ये बड़े ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, सेंसिटिव ऑर्गन्स होते हैं, जिसके अंदर कोई दिक्कत आने की वजह से आपके प्रजनन क्षमता पे असर पड़ सकता है, यानी बच्चे पैदा करने की क्षमता पर भी असर पड़ सकता है। तो इसलिए इन चीज़ों को बहुत केयरफुली आपको हैंडल करना चाहिए। तो दोस्तों अगर किसी को ये समस्या है तो सबसे पहले उसके दिमाग में आता है, अगर डॉक्टर के पास भी जाता है तो डॉक्टर से भी यही पूछेगा इसका कारण क्या है, क्यों हो रहा है ये दर्द। अगर आपकी कोई जांच होती है, जांच में भी ये लिखा होता है कि इस कारण से आपको दर्द हो रहा है। तो चलिए दोस्तों उन कारणों को जान लेते हैं जिनके कारणों की वजह से आपको दर्द हो सकता है। तो सबसे मुख्य कारण है दोस्तों एपिडिडमाइटिस। एपिडिडमाइटिस का मतलब क्या है दोस्तों, हमारे जो वर्सन या टेस्टिस होते हैं उनके पास एक कोइलनुमा स्ट्रक्चर होती है जिसको बोलते हैं एपिडिडमिस। उसके अंदर सूजन आने की वजह से आपको अंडकोशों में दर्द हो सकता है। दूसरा मुख्य कारण है दोस्तों ऑर्काइटिस। तो ऑर्काइटिस क्या है दोस्तों, हमारे जो टेस्टिस होते हैं उनके खुद के अंदर अगर स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाती है, तो उसी कंडीशन को बोलते हैं ऑर्काइटिस। और थर्ड नंबर की कंडीशन है दोनों के अंदर एपिडिडमिस और, और इसमें टेस्टिस के अंदर सूजन आने की जिस कंडीशन को बोलते हैं एपिडिडमो ऑर्काइटिस। तो इन दोनों के अंदर सूजन आने की वजह से भी आपको दिक्कत हो सकती है। चौथा मुख्य कारण होता है दोस्तों फुनिकुलाइटिस। फुनिकुलाइटिस का मतलब है जो हमारी स्पर्मेटिक कॉर्ड होती है, जो हमारे पेट से हमारे जो अंडकोशों को जोड़ती है, जिसके अंदर कुछ मोटी नसें होती हैं, खून की नलियां होती हैं, तो उनके अंदर सूजन आने की वजह से भी आपको अंडकोशों के अंदर दर्द की शिकायत हो सकती है। तो दोस्तों मैंने जो चा, चार कारण बताए आपको, ये आपके मुख्य मुख्य कारण हो सकते हैं आपके अंडकोशों में दर्द के। अब बात करते हैं कि नेक्स्ट कारण के बारे में। दोस्तों कई बार कंडीशन ऐसी आ जाती है कि जो हमारे टेस्टिकल्स होते हैं या हमारे अंडकोश होते हैं वो, वो एक संरचना से हमारे पेट से जुड़े होते हैं, वो जो एक्सिस बनता है, वो जुड़ाव बनता है, उस जुड़ाव के ऊपर कई बार जो नीचे वाला पार्ट घुमाव ले लेता है, ट्विस्ट हो जाता है, जिसको बोलते हैं टेस्टिकुलर टोर्जन। यानी हमारे जो पार्ट्स हैं नीचे वाले अंडकोश हैं वो घूम जाते हैं, जिससे अंदर की जो नलियां हैं, जो संरचनाएं होती हैं वो दब जाती है, उसकी वजह से भी आपको तेज दर्द होने लग जाती है। ये एक इमरजेंसी की कंडीशन है। अब नेक्स्ट कारण की बात करते हैं, वो दोस्तों कई बार वेरिकोसिल, वेरिकोसिल का मतलब है जो खून की नलियां हमारे टेस्टिस से वापस शरीर की तरफ ले जाती है, उनके अंदर फुलाव होने लग जाता है। वो अगर आपके टेस्टिस पे दबाव डालने लग जाती, दूसरी संरचनाओं पे दबाव डालने लग जाती, उसकी वजह से भी बहुत कम केसेज में होता है दर्द। इसमें वेरिकोसिल में दर्द की कम चांसेस होते हैं, लेकिन काफ़ी केसेज के अंदर दर्द देखा जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके अलावा क्या-क्या कारण हो सकते हैं। कई बार एपिडिडमल सिस्ट, एपिडिडमिस के अंदर पानी नुमा बुलबुला नुमा स्ट्रक्चर बनने लग जाती है, जिसकी वजह से बहुत रेयर केस होते हैं दर्द होने केस में, लेकिन फिर भी कई बार इन चीज़ों के अंदर भी दर्द होने लग जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये जो अलग-अलग मैंने आपको कारण बताए, सबके अलग-अलग वीडियो हमारे चैनल पे आ रखे हैं, इसके ट्रीटमेंट से संबंधित हमने जानकारी दी है, तो आप Paras Homeopathy चैनल पे जाके इनको देख सकते हैं। अब नेक्स्ट कारण की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट कारण होता है न्यूरोलॉजिकल कोज, किसी नसों के कारण, यानी आपके टेस्टिस में कारण नहीं है, लेकिन कहीं बाहरी कारण की वजह से भी आपको टेस्टिकल्स में पेन या अंडकोश में दर्द हो सकता है। न्यूरोलॉजिकल कोज में मुख्य होता है डायबिटिक न्यूरोपैथी, यानी आपकी डायबिटीज़ की वजह से नसें कमज़ोर हो जाती है, या फिर आपके कमर के अंदर कोई नस दब रही है, उसकी अगर ब्रांच वहाँ आ रही है तो उसके अंदर भी रेफर्ड पेन आपको अंडकोशों में हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों कई बार इस पार्ट के अंदर कोई इंजरी हो जाती है, कोई चोट लग जाती है, उसके कारण भी आपको दर्द का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा दोस्तों हाइड्रोसील की कंडीशन के अंदर बहुत रेयरली होता है दर्द, लेकिन कुछ केसेज में दर्द हो सकता है क्योंकि उसमें वजन के द्वारा वो पार्ट नीचे लटकने लग जाता है, तो कई बार दर्द का एहसास हो सकता है। तो चलिए दोस्तों ये हो गए मुख्य मुख्य कारण। अब बात करते हैं कि कारण के बाद अगर आपको पता नहीं चल रहा कि क्या कारण है, या फिर आपको पता भी चल जाता है, तो उसका ट्रीटमेंट अपन को सही टाइम पे करवाना चाहिए। आपको क्या करना चाहिए उसके बाद अगर आप करवा सकते हैं, नज़दीकी डॉक्टर से मिल सकते हैं, या फिर वहाँ पे आपका ट्रीटमेंट पॉसिबल तो आपको मिलना चाहिए यूरोलॉजिस्ट से, यानी इसका स्पेसिफिक जो डॉक्टर होता है यूरोलॉजिस्ट, जो आसानी से आपके चीज़ को देखेगा। उसके बाद जांचें की जाती है। अब जांचों में शुरुआत के अंदर बहुत बड़ी जांचें नहीं की जाती, छोटी-छोटी जांचें आप करवा सकते हैं, जैसे अल्ट्रासाउंड, आपकी स्क्रोटम का अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं। हमारे से मैसेज या कमेंट्स के माध्यम से काफ़ी लोग पूछते हैं मेरे, अ, अंडकोशों में दर्द है तो मुझे क्या करना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में पूरी जानकारी मैं इसी के बारे में दे रहा हूँ। दोस्तों सबसे पहले आप अल्ट्रासाउंड किया जाता है आपका। अल्ट्रासाउंड से क्या होता है कि कुछ चीज़ें सामने आ जाती है, आपकी एपिडिडमाइटिस है, ऑर्काइटिस है, फुनिकुलाइटिस है, हाइड्रोसील है, ये जो समस्या है आपके सामने निकल के आ जाती है कि आपको वास्तव में यही है, तो उससे आपका ट्रीटमेंट आसान हो जाता है। इसका एक लाइन ऑफ ट्रीटमेंट बन जाता है कि सही दिशा में आपका ट्रीटमेंट चला जाता है। तो इसलिए मैं भी हर व्यक्ति को यही सजेस्ट करता हूँ कि आपको अगर ये समस्या है तो तुरंत आपको अल्ट्रासाउंड एक ज़रूर करवा लेनी चाहिए। इसके साथ में आपको सीमन एनालिसिस करना चाहिए, कहीं आपके स्पर्म काउंट तो डाउन नहीं हो रहे हैं, कहीं आपके टेस्टिस के ऊपर इसका असर तो नहीं आ रहा है, या फिर साथ में आप यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी यूटीआई के लिए यूरिन का जांच भी करवा सकते हैं, या आप टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की जांच करवा सकते हैं। ये कॉमनली जांचें हैं, आप एक बार करवाने से आपका जो पूरी जो तस्वीर होती है वो क्लियर हो जाती है।
अगर आपके पास यूरोलॉजिस्ट की सुविधा नहीं है तो आप नज़दीकी फिजिशियन किसी डॉक्टर से मिलकर भी इस चीज़ का ट्रीटमेंट करवा सकते हैं, लेकिन जो डॉक्टर कहते हैं उसके अनुसार आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना जरूरी होता है। कारण अपन क्या करते हैं, गलती क्या करते हैं, कुछ टाइम ट्रीटमेंट लेते हैं, रात मिल जाती है, डॉक्टर दोबारा आने के लिए बोलता है, आप नहीं जाते हैं, उसका ट्रीटमेंट पूरा नहीं लेते हैं, तो उसकी वजह से वो सूजन आपके अंदर बनी हुई रहती है। जैसे ही आप एग्जर्शन करते हैं वापस आपको दर्द होने लग जाता है, फिर आप भागते हैं डॉक्टर के पास जाते हैं। इस तरीके का रिपीटेशन आपके काफ़ी लोगों के साथ चलता है और वो काफ़ी लंबे समय तक परेशान रहते हैं। और लास्ट में ये कंडीशन आ जाती है कि ये कंडीशन बहुत क्रोनिक बन जाती है। दोस्तों ये कंडीशन अगर आपके साथ बन रही है तो आप नज़दीकी होम्योपैथी डॉक्टर से भी मिल सकते हैं। अगर वो आपका प्रॉपर तरीके से डायग्नोसिस करके ट्रीटमेंट करेंगे तो आसानी से आप इस चीज़ से राहत पा सकते हैं। दोस्तों मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ, अगर आपको किसी यूरोलॉजिस्ट या काफ़ी डॉक्टरों को दिखा चुके हैं, उसके बावजूद आपको आराम नहीं मिल रहा है, तो भी आप होम्योपैथिक मेडिसिन का सहारा ले सकते हैं, होम्योपैथिक ट्रीटमेंट फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि ये जो मेडिसिन है होम्योपैथी की आपके इस क्रोनिक कंडीशन के अंदर भी अच्छी राहत दे सकती है और एक टाइम ड्यूरेशन के अंदर आपको अच्छी तरीके से ठीक भी कर सकती है या पूरी तरीके से आप ट्रीट हो सकते हैं। दोस्तों इससे संबंधित कोई भी जानकारी या कोई कमेंट्स के बारे में या कोई आपकी क्यूरी हो तो वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में जाके आप बिल्कुल डाल सकते हैं। अगर आपको हमारे से इससे संबंधित परामर्श लेना है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा अपॉइंटमेंट लेकर कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों हम आपके साथ नई नई जानकारी शेयर करते हैं, लेकिन आपसे गुजारिश है कि आप कमेंट्स के माध्यम से हमें मोटिवेट कीजिएगा। अगर आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अच्छी जानकारी लगती है तो दोस्तों को शेयर करने में कोई बुराई नहीं होती है। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नई जानकारी और नई वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।